हेलो फ्रेंड तो आज मैं जा रही हूँ भरवा बैंगन बनाने के लिए। तो मैंने कहा क्यों ना मैं आप लोगों को भरवा बैंगन की रेसिपी शेयर करूँ जो मेरी मम्मी ने मुझे सिखाया है भरवा बैंगन की सब्ज़ी बनाना। और ये सब्ज़ी ना खड़े मसाले को भून के और फिर बैंगनों में भर के बनाना सिखाया मेरी मम्मी ने। तो मैंने कहा चलो आप लोगों को भी ये रेसिपी शेयर करती हूँ। तो सबसे पहले देखिए हमने ले लिया है खड़ा धनिया और उसको ना हम तवे में मतलब आपके पास जो भी हो मैंने, मैं तो तवा में ही भून लेती हूँ। तो मैं ना तवा में उसको अच्छे से भून लूँगी। मतलब जलना नहीं चाहिए और अच्छे से भुन जाना चाहिए। और उसके बाद फिर ना देखिए तवे में ही मैंने खड़ी लाल मिर्च, सौंफ, जीरा, मेथी ये भी डाल के और इनको भी अच्छे से मैं भून लूँगी। इनको भी जलना, जलाना नहीं है और मतलब भुन भी जाए अच्छे। ये देखिए मेरा मसाला ये भुन चुका है और इसको भी मैं थाली में निकाल लूँगी। और उसके बाद मैं ना इसमें दो डोड़ा डालूँगी। ये देखिए, इनको भी मैं भून लूँगी और ये देखिए भुन गए मेरा मसाला भी इनको मिक्सर ग्राइंडर में डाल के और हल्दी भी साथ में डाल देंगे और इसको पीस लेंगे। और अब इसमें हम लहसुन डाल देंगे तो लहसुन भी पिस जाएगा हम लोग मसाले के साथ। ये देखिए, इतना पिस गया। अब इसमें हम नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। तो ये देखिए मसाला पिस गया हमारा। और ये मसाला जो हम पीसते हैं ना तो लहसुन इतनी ज़्यादा तो मतलब या तो ज़्यादा डालो तो गीला हो जाए मसाला, अगर अगर नहीं मतलब गीला हो पाता तो थोड़ा पानी डाल के या फिर आपके पास नींबू हो तो नींबू का रस भी डाल के हम मसाला गीला कर लेंगे और फिर उसके बाद बैगन को बीच से काट के और उसमें अच्छे से भर लेंगे। ये देखिए मैंने भर लिया है बैगनों को अच्छे से। और ये सब्ज़ी आप ना एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। खड़े मसाले का स्वाद ही कुछ अलग ही होता है। अगर सिलबट्टे से मसाला पीस के बनाओ ना तो और ज़्यादा टेस्टी लगता है, लेकिन मैं तो मिक्सी से ही पीस के बनाती हूँ। अब देखिए तेल गरम हो गया कढ़ाई में तो हम इसमें ना भरवा बैगन डाल देंगे। जो भरे हुए बैगन थे उनको हम तेल में डाल देंगे एक एक करके धीरे धीरे। ये देखिए पूरे बैगन आ गए हैं कढ़ाई में। अब हम इनको ना प्लेट से ढाँक देंगे और इसको ना बैगनों को ना बिल्कुल धीमी धीमी आँच में पकाएँगे। तो ये देखिए हमारे बैगन आधे पक चुके हैं। अब हम ना इसको एक एक उठा के अच्छे से पलट देंगे ताकि मसाला गिरे नहीं और ये चारों तरफ़ से अच्छे से पक जाए। आपने ये सब्जी, ये भरवा बैगन की सब्ज़ी सफ़र में मिल, सफ़र में भी ले जा सकते हैं। ये एक दो दिन तक चल जाती, ख़राब नहीं होती। और ये ना पूड़ी पराठा रोटी किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। और आप लोग ना ये भरवा बैगन की रेसिपी एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आप लोग को ये सब्ज़ी मतलब भरवा बैगन की सब्ज़ी कैसी लगी। और आप लोग ना मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करिएगा। Thank you for watching.